श्री गनेशाय नमहा, नमशकार दोस्तो, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उधार चड़ाव आते हैं, वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है, और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बारवे भाव में रहेंगे, जी हाँ, बारवे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता है, इस दिन आप को कुछ सावधानिया बरत्नी जरूरी होगी और साथ ही कुछ उपाय करने भी जरूरे होगे, ताकि आपका दिन अच्छा जाए, इस दिन आप मांसिक काउटे देखने को मिल सकती है अगर आप बिजनेस करते है तो आज कोई महत्वपुर्ण निर्णय ना ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा एक गलत निर्णय लेने से भविश्य में आपको पच्छताना भी पड़ सकता है आज फिजूल के खर्चे काफी हो सकते है तो खर्चे करनी पड़ सकती है लेकिन यात्राय करने के लिए समय ठीक नहीं है यात्राओं से लाप मिलने की संभावना काफी कम रहेगी यात्राय टाल दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा यात्रा के दोरान स्वास्त भी परिशान कर सकता है तो संभल कर रहना जरूरी होगा नोकरी पे क्योंकि आज किसी भी तरह के विवाद में पढ़ना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा आज आप अगर अपने काम से काम रखते हैं, खुद को काम में बिज़ी रखते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा घर परिवार में भी परिशानिया रह सकती है, परिवार में किसी सदस्य क्या स्वास्त्य बिगडने की संभावना रहेगी, इस वज़े से खर्चा भी काफी हो सकता है, इस दिन चोट लगने की भी संभावना है तो आपको संभल कर रहना होगा, आपके बहान की स्पेड भी ध अंभाव न रहेगी आज हर काम समझदारी से करे किसी प्रकार का विवाद उत्पन्य ना होने दे स्टूडन्स के लिए भी समय थोड़ा परेशानी भरा रहेगा पढ़ाई से अलग चीजों में मन लगेगा ध्यान भटकेगा अपने लक्षपर केंद्रित करपाना आज मुश जरूर ले दोस्तों अगर आप विदेश में जौब करते हैं बिजनेस करते हैं तो आपके लिए दिन बहुत बढ़िया रहे सकता है वहां से धन कमाना भी आपके लिए आसान रहेगा विदेश में पढ़ाई के लिए जाना है तो आपके लिए दिन अच्छा रहेगा अगर आपका कोई विदेश में रहता है तो उनसे भी आपकी बातचीत इस समय में बढ़ सकती है तो विदेश से जुड़े मुद्धों पर आपको लाभी लाभ मिल रहा है लेकिन बाकी सारे ख्षेत्रों में नुकसान होने की संभाव नहीं रहेगी अगर स्वास्ते की बात करें तो इस समय में स्वास्ते भी परिशान कर सकता है आखों से जुड़ी परिशानिया रह सकती है मानसीक तनाव डिस्टर्बंसिस भी रहेंगे पुरानी परिशानिया भी आपको परिशान कर सकती है आज हलका भोजन ले सुबह टहलने जरूर जाए कवों को रोटी खिलाए, मंदिर जाकर भगवान का दर्शन ले और एक रुपे का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले और माथे पर चंदनिया केसर का तिलक जरूर लगाए तो कापी हट तक परिशानिया खत्म हो जाएगी इस दिन आपके लिए पीले रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और तीन अंक इस दिन आपके लिए लखी सावित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है और उन चीजों के आस्पास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उ उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्थ अच्छी लग रही है तो फिर उनसे negative energy उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है इस वज़े से घर के चप को पूरी तरे से साप रखें clean रखें साथी दोस्तो हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान बहुत ही मुश्किल है साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्र आतों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना ह दूस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिनों में बदल सकते हैं क्योकि मकडी अपना चाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरकी ला सकते है धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद